नमस्कार, गुड इवनिंग, क्या हाल चाल है मेरे प्यारे बच्चों। जैसा मैंने आपसे वादा किया था कि मैं हाइड्रोकार्बन चैप्टर के साथ-साथ ट्वेल्थ फिजिकल chemistry का एक और चैप्टर भी पैरेलल चलाऊँगा, तो बच्चों आज मैं वो चैप्टर शुरू करने वाला हूँ और वो चैप्टर है हमारे पास Chemical Kinetics। ठीक है, तो आज हम पढ़ेंगे Chemical Kinetics का बेसिक इंट्रोडक्शन और कुछ थोड़ा सा रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में। ठीक है बच्चों, तो चलो भाई सबके सब हेडिंग लगाएँगे Chemical Kinetics। तो बच्चों पहले समझते हैं what is the meaning of these two words, chemical as well as kinetics. ठीक है, तो बहुत सिंपल सी बात है, केमिकल का मतलब होता है बच्चों केमिकल रिएक्शन, केमिकल और रिएक्शंस, है ना। तो जब, जब भी हम chemistry की बात करेंगे तो क्या पढ़ेंगे, केमिकल रिएक्शंस पढ़ेंगे। और यहां पर एक वर्ड आया है काइनेटिक्स, तो काइनेटिक्स का मतलब होता है, सब लोग जानते हैं, मूवमेंट, है ना। मूवमेंट यानी एक जगह से दूसरी जगह जाना या एक चीज का दूसरी चीज में कन्वर्ट होना। अब देखिए मूवमेंट्स शब्द से आप क्या समझते हैं। जैसे मैंने आपको बोला कि मूवमेंट्स का मतलब होता है किसी चीज का एक जगह से दूसरी जगह जाना, और यहां पर चीज क्या है, केमिकल रिएक्शन। तो बच्चों जरा सोचिए, क्या केमिकल रिएक्शन एक जगह से दूसरी जगह जाती है? बिल्कुल नहीं, ठीक है ना। यानी अगर हम केमिकल रिएक्शन में मूवमेंट्स की बात करें तो इसका मतलब क्या होना चाहिए, देखते हैं। ठीक है, अब देखो जब भी हम किसी केमिकल रिएक्शंस की बात करते हैं तो मान लीजिए हमारे पास एक ए कोई कंपाउंड है और वो बी में कन्वर्ट हो रहा है, समझे ना, ए कोई कंपाउंड है वो बी में कन्वर्ट हो रहा है। तो बच्चों लेफ्ट हैंड साइड, इस एरो के लेफ्ट हैंड साइड जो भी होगा उसको हम बोलेंगे रिएक्टेंट्स। क्या बोलेंगे? रिएक्टेंट्स। और जो एरो के राइट हैंड साइड होता है हम उसको बोलते हैं प्रोडक्ट। ठीक, तो यानी किसी भी केमिकल रिएक्शन में रिएक्टेंट्स कन्वर्ट इनटू प्रोडक्ट्स। समझ में बात आ गई? ठीक है, रिएक्टेंट्स कन्वर्ट होते हैं प्रोडक्ट में। अब रिएक्टेंट कितने भी हो सकते हैं और प्रोडक्ट कितने भी हो सकते हैं। For example A plus B convert होता है सी और डी में, तो यानी ए और बी हमारे क्या हुए, रिएक्टेंट्स, और सी और डी हमारे क्या हुए, प्रोडक्ट्स। समझ में बात आ गई? तो इसी तरह हर कोई रिएक्शन होगी। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं एच टू ओ टू, है ना, और ये कन्वर्ट हो रहा है H two O plus half O two, ठीक है। तो एच टू ओ टू हमारे पास क्या है, रिएक्टेंट, एच टू ओ और हाफ ओ टू हमारे पास क्या है, प्रोडक्ट, समझे। इसी तरह P C L five break down into P C L three and C L two. तो बच्चों पी सी एल फाइव हमारे पास क्या हुआ, रिएक्टेंट, और ये दोनों हमारे पास क्या हो गए, प्रोडक्ट्स। <coughs> तो सबसे <coughs> तो सबसे पहले आपको यह समझना है कि किसी भी रिएक्शन में रिएक्टेंट्स क्या होते हैं और प्रोडक्ट क्या होते हैं, ठीक है, समझ में बात आ गई। तो ये बात हुई केमिकल रिएक्शन की। अब बात करते हैं मूवमेंट्स। जैसा मैंने आपको बोला कि सामान्य तौर पर मूवमेंट्स का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह जाना, लेकिन बच्चों रिएक्शन जो केमिकल रिएक्शन होती है वो एक जगह से दूसरी जगह जाएगी तो नहीं। तो केमिकल रिएक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से what is the meaning of movement, movement का मतलब क्या होता है? तो बच्चों मूवमेंट्स का मतलब यहां पे होता है रेट, और रेट को हम क्या ले सकते हैं, स्पीड। तो ये हुआ मूवमेंट्स का मतलब, यानी किस रेट से या किस स्पीड से ये जो रिएक्टेंट है वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। यानी ये जो केमिकल रिएक्शन है ये किस रेट से और किस स्पीड से हो रही है। और दूसरे शब्दों में जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो हमारा ए है वो कितनी देर में बी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, या रिएक्टेंट्स कितनी देर में प्रोडक्ट बना देंगे। दिस इज कॉल्ड काइनेटिक्स और मूवमेंट्स। तो जब भी हम Chemical Kinetics की बात करेंगे तो साथ में किसकी बात करेंगे, रेट और स्पीड ऑफ रिएक्शन, यानी जो हमारी जितनी भी केमिकल रिएक्शन हमने लिखी हैं वो कितनी देर में कंप्लीट हो रही हैं या रिएक्टेंट कितनी देर में प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये बेसिक है केमिकल काइनेटिक्स का। समझ में बात आ गई कि रिएक्टेंट क्या हुए, प्रोडक्ट क्या हुए। और जब हम मूवमेंट्स की बात करेंगे तो किसकी बात करेंगे बच्चों, रेट और स्पीड की बात करेंगे, यानी स्पीड ऑफ रिएक्शन, मतलब कितनी देर में स्पीड, आ, कितनी देर में वो रिएक्शन कंप्लीट हो रही है। तो समझ में आ गया? तो थोड़ा सा फटाफट नोट डाउन करो, फिर आगे चलते हैं। <coughs> तो जो केमिकल काइनेटिक्स टॉपिक है इसमें हम लोग तीन चीजों के बारे में पढ़ेंगे, है ना। तो ये मैंने आपको बता दिया कि केमिकल काइनेटिक्स का मतलब क्या होता है। अब इस चैप्टर में हम क्या-क्या चीजें पढ़ने वाले हैं, तो बच्चों हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं तीन चीजें। एक हम पढ़ेंगे रेट और स्पीड ऑफ रिएक्शन, दूसरा हम पढ़ेंगे factor, factors affecting rate of reaction, ठीक है बच्चों। और तीसरा हम पढ़ेंगे मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन, ठीक है बच्चों। तो Chemical Kinetics के पूरे चैप्टर में इन तीनों पर फोकस होगा। What is the rate of speed of reaction, यानी किस रेट के साथ कोई पर्टिकुलर रिएक्शन कंप्लीट हो रही है। दूसरा, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो रेट ऑफ रिएक्शन को चेंज करते हैं, ठीक है। और बच्चों आपने पढ़ा होगा जैसे कई सारे दिया होता है टेम्परेचर, फिर आपने पढ़ा होगा प्रेशर, और फिर आपने पढ़ा होगा कैटालिस्ट, ठीक है। तो बहुत सारे फैक्टर हैं, उनमें से टेम्परेचर, प्रेशर और कैटालिस्ट सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो किसी रेट ऑफ रिएक्शन को कंप्लीट यानी बढ़ाता है, ठीक है। और तीसरा हम पढ़ेंगे कि मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन, वो पर्टिकुलर रिएक्शन किस मैकेनिज्म के थ्रू कंप्लीट हो रही है, ठीक है बच्चों। तो इन तीनों का हमारे चैप्टर में फोकस रहेगा, ठीक है। तो अब Chemical Kinetics की डेफिनेशन भी हम इन तीन पॉइंट से मिलकर बनाएंगे, कुछ नहीं करना है। अब देखो, Chemical Kinetics, the branch of chemistry deals with the rate of rate और speed of reaction and factor affecting rate of reaction and the mechanism by which the reaction is proceed is called chemical kinetics. बस, तो अगर आपको ये तीन पॉइंट समझ में आ गए तो इन तीन पॉइंट की स्टडी ही Chemical Kinetics कहलाती है। कौन से तीन पॉइंट? एक तो किस स्पीड से या किस रेट से रिएक्शन कंप्लीट हो रही है। दूसरा, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो कि रेट ऑफ रिएक्शन को चेंज करेंगे, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि किस मैकेनिज्म के थ्रू वो पर्टिकुलर रिएक्शन कंप्लीट हो रही है। तो समझ में बात आ गई। तो इन्हीं तीन चीजों को हम डिटेल वाइज पढ़ेंगे, समझे? ठीक है, तो मिटा दूं मैं, चलो भाई मिटा दिया जाए। <coughs> ठीक है बच्चों, आप देखो, तो सबसे पहले बात करेंगे रेट और स्पीड ऑफ रिएक्शन, ठीक है। चलो, तो अब इधर Chemical Kinetics भी मिटा देते हैं ये, ठीक है बच्चों। अब देखो है ना, अब हम बात करते हैं रेट ऑफ रिएक्शन।
रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है बच्चों। और ऑन द बेसिस ऑफ, तो हम, हम यहां पर क्या करेंगे, रेट ऑफ रिएक्शन को मद्देनजर रखते हुए हम रिएक्शन को, जितनी भी रिएक्शन हमारे पास है उनको हम तीन कैटेगरी में क्लासिफाइड करते हैं, ठीक है। तो हम लिखेंगे on the basis of rate the reactions are classified, ठीक है। तो रिएक्शन को हम जो है, जितने भी हम रिएक्शन पढ़ेंगे वो केवल तीन टाइप से उनको क्लासिफाइड करते हैं, और किस बेसिस पे, रेट पे। तो एक रिएक्शन बच्चों ऐसी होती है जो बहुत फास्ट होती है, वेरी फास्ट रेट, जिनका रेट सबसे ज्यादा फास्ट होता है। दूसरी वो रिएक्शन होती है जिनका रेट बहुत स्लो होता है, वेरी स्लो रेट। और तीसरी वो रिएक्शन होती है न तो वो स्लो होती है न तो फास्ट होती है, मॉडरेट रेट। तो neither too slow nor too fast, यानी हम इसको बोल सकते हैं मॉडरेट, मॉडरेट रेट की रिएक्शन है, है ना। तो हमने रेट ऑफ रिएक्शन को, रेट ऑफ रिएक्शन के बेसिस पे, अ, केमिकल रिएक्शन को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया। एक वो रिएक्शन जो सबसे फास्ट होती है, दूसरी रिएक्शन जो सबसे स्लो होती है, और दूसरी, तीसरी रिएक्शन इनके बीच, यानी न तो वो ज्यादा स्लो है न तो वो ज्यादा फास्ट है, ठीक है। अब इनके एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो बच्चों जो सबसे फास्ट रिएक्शन होती है वो हमेशा आयनिक रिएक्शन होती है, आपने पढ़ा होगा ionic reaction are very fast, और इनका रेट अगर देखा जाए तो 10 की पावर माइनस ट्वेल्व से लेकर 10 की पावर माइनस सिक्सटीन सेकंड में ही कंप्लीट हो जाती है, इतना कम, यानी सेकंड के अरबवें हिस्से में भी कंप्लीट हो जाता है। आप, आपको पता ही लगेगा रिएक्शन कम कंप्लीट हो गई। तो दीज आर आयनिक रिएक्शन होती हैं और इनका रेट ऑफ रिएक्शन बहुत फास्ट होता है, पता नहीं चलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूं N A O H plus H C L, तो बच्चों क्या बनने वाला है, N A C L plus water, ionic reaction फटाफट हो गई, ठीक है। उसी तरह H two S O four plus B A C L two, तो बच्चों क्या बनेगा यहाँ पे, B A S O four plus two H C L complete, ठीक है। तीसरी रिएक्शन है हमारे पास A G N O three plus B A C L two, ठीक है। तो A G C L two A G C L plus B A NO three का होल ट्वाइस, है ना, ऐसा लिख सकते हैं हम इस तरह से। तो जितने भी आयनिक रिएक्शन आपने पढ़ी होंगी, एसिड बेस की रिएक्शन, ठीक है, वो सारी रिएक्शन जो है क्या होती है बच्चों, वेरी फास्ट होती है और उनका रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज्यादा होता है, और मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो क्लियर हो गया। तो ये थी हमारे पास आयनिक रिएक्शन जिनका रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज्यादा होता है। नंबर टू की बात करते हैं जो बहुत स्लो रिएक्शन होती है। तो इसमें एग्जांपल आता है रस्टिंग ऑफ आयरन, यानी लोहे पर जो जंग लगता है, है ना, लोहे पर जंग कैसे होता है आपने देखा F E two O three, है ना बच्चों, ये तो होता है आयरन ऑक्साइड। तो आयरन जो है मॉइस्चर की प्रेजेंट में क्या करता है, रस्टिंग कॉज करता है, और उस वो जो रिएक्शन होती है यानी रस्टिंग ऑफ जो आयरन होता है वो बहुत स्लो रेट से होता है। इसमें लगभग मंथ्स तक लग जाते हैं, महीनों तक चलती रहती है रिएक्शन, महीने रिएक्शन कंप्लीट होने में महीने लग जाते हैं, ठीक है। तो इस टाइप की रिएक्शन को हम बोलेंगे वेरी स्लो रेट वाली रिएक्शन। क्लियर हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं ऐसी रिएक्शन जो न तो फास्ट होती है न तो स्लो होती हैं, ठीक है बच्चों। और ये इन्हीं वाली रिएक्शन को हम लोग अपने Chemical Kinetics चैप्टर में स्टडी करेंगे। पहले ध्यान रखिए ना, न तो इनको स्टडी करेंगे न तो इनको स्टडी करेंगे। किन को स्टडी करेंगे? जो न तो ज्यादा फास्ट होती है, जो न तो ज्यादा स्लो होती है, ठीक है, मॉडरेट रेट वाली रिएक्शन होती है। तो चलो अब इनके एग्जाम्पल करके देखते हैं। तो हमने रेट ऑफ रिएक्शन के आधार पर रिएक्शन को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया, वेरी फास्ट, वेरी स्लो और neither too fast nor too slow. तो यानी मॉडरेट रेट, ठीक है, मॉडरेट रेट में जो कंप्लीट हो रही है उन रिएक्शन को हम बात करेंगे, ठीक है। अब देखो कौन कौन सी रिएक्शन है। हाइड्रोलाइसिस ऑफ सुक्रोज, सुक्रोज का फॉर्मूला होता है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। और बच्चों जब इसका आप हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो क्या बनता है, सबको मालूम है, सुक्रोज किससे मिलकर बना होता है, सुक्रोज बना, मिलकर बना होता है बच्चों ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज से, और दोनों का फॉर्मूला क्या होता है, सेम होता है, पर दोनों एक दूसरे के फंक्शनल आइसोमर होते हैं। अगर मैं ग्लूकोज की बात करूं तो ग्लूकोज में कौन सा ग्रुप होता है, एल्डिहाइड ग्रुप होता है, और अगर मैं फ्रक्टोज की बात करूं तो फ्रक्टोज में कौन सा ग्रुप होता है, कीटोन। क्लियर हो गया, लेकिन दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होगा। तीसरा, सॉरी दूसरा एग्जांपल है एस्टर। एस्टर का आप हाइड्रोलाइसिस करो तो सपोज मान लिया जाए C S three C double O C two H five ethyl acetate, और इसका आप हाइड्रोलाइसिस कर रहे हैं तो बच्चों क्या होगा, देखो एक बनता है एसिड कौन सा, ये वाला एसिड, और एक बनेगा अल्कोहल, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास इथाइल एसीटेट, और ये हो गया बच्चों एसिटिक एसिड, ये हो गया इथेनॉल। तो ये रिएक्शन भी हम स्टडी करेंगे, ठीक है। दूसरा हम बात कर सकते हैं फॉर्मेशन ऑफ अमोनिया। देखो N two plus three H two, ठीक है, रिवर्सिबल प्रोसेस, क्या क्या यूज करेंगे, आयरन ऑक्साइड का कैटालिस्ट यूज करते हैं तो हमारे पास बनता है अमोनिया। तो इस रिएक्शन की स्टडी करेंगे। तो बहुत सारी ऐसी रिएक्शन है जो कि न तो ज्यादा फास्ट होती है न तो ज्यादा स्लो होती है, और इन्हीं स्टडी हम किस में करने वाले हैं, अपने Chemical Kinetics चैप्टर में। तो क्लियर हो गया भाई। तो <coughs> जनरली हमने तीन टाइप की रिएक्शन पढ़ी, fast, slow and moderate rate वाली रिएक्शन, ठीक है। और हम मॉडरेट रेट वाली रिएक्शन का Chemical Kinetics में हम रेट ऑफ रिएक्शन निकालने वाले हैं। तो बेटा दो भाई, ठीक है, चलो नेक्स्ट। तो इस तरह से बच्चों हमने तीन टाइप की रिएक्शन पढ़ी है ना। अब बात करते हैं कि रिएक्शन का रेट कैसे मालूम करेंगे, हाउ टू डिटरमाइन, है ना, how to determine rate of reaction, how to find out, how to find out the rate और रिएक्शन, ठीक है। चलो देख लेते हैं। अब सपोज, सपोज कीजिए कि हमारे पास ए कन्वर्ट हो रहा है बी में, तो बच्चों ए है हमारे पास रिएक्टेंट्स और बी है हमारे पास प्रोडक्ट। रिएक्टेंट्स नहीं रिएक्टेंट कर देते, एक ही है ना। तो ए इज रिएक्टेंट्स और बी इज प्रोडक्ट। क्लियर हो गया, ठीक है। अब देखो जब भी बच्चों रेट की बात होती है, ध्यान रखें ना, जब, जब भी रेट की बात होती है तो रेट के साथ एक फैक्टर जुड़ा होता है टाइम। मालूम है, अगर मुझे किसी कार की स्पीड मालूम करनी है तो हम क्या करेंगे, देखो मान लिया जाए कोई कार की स्पीड मुझे मालूम करनी है तो हम क्या करेंगे, डिस्टेंस कितनी कवर की है और कितने टाइम में कवर की है, तो हम उसकी स्पीड को मालूम कर लेंगे, ठीक है। सेम फैक्टर यहां पर रिएक्शन के साथ भी होता है, ठीक है। अगर मुझे रिएक्शन का रेट या रिएक्शन की स्पीड मालूम करनी है तो हम क्या करेंगे, डिस्टेंस बाय टाइम करने वाले हैं। लेकिन बच्चों यहां पर रिएक्शन जो है कोई भी डिस्टेंस कवर नहीं करती है, जैसे मैंने आपको बताया। तो अब क्या करने वाले हैं, यहां पर करेंगे कि रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन, ध्यान रखें ना, यानी Change in concentration of reactant और product with respect to the time is called rate और स्पीड ऑफ रिएक्शन। ध्यान रखें, है ना। तो यानी कितने टाइम में रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन चेंज हो रही है उसको हम बोलेंगे रेट ऑफ रिएक्शन। अब देखो मैं आपको बताने वाला, ध्यान रखिए, है ना। तो अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया गाड़ी का, तो सेम हम करने वाले हैं रिएक्शन के साथ, ठीक है। आप देखो ध्यान दीजिए, तो पहले रेट और टाइम दोनों का आप ध्यान रखिए। तो बच्चों मान लिया जाए हमारे पास रिएक्टेंट है और वो कन्वर्ट हो रहा है प्रोडक्ट में, ठीक है। तो क्या होगा, शुरुआत में, शुरू में रिएक्टेंट ज्यादा है, प्रोडक्ट जीरो है। मान लिया जाए हमारे पास शुरुआत में रिएक्टेंट के 100 मॉलिक्यूल हैं तो प्रोडक्ट के जीरो है, ठीक। बाद में क्या होगा, जैसे जैसे रिएक्शन होगी तो बच्चों रिएक्टेंट के जो मॉलिक्यूल है वो कम होते रहेंगे और प्रोडक्ट के मॉलिक्यूल बढ़ते रहेंगे, ध्यान रखना, ठीक है। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं, देखो एट टाइम टी वन, ठीक है, the concentration of reactant is R one, ठीक है, और at time T two the concentration of reactant is R two. समझे मेरी बात क्या बोल रहा हूं मैं? यानी कि जैसे रिएक्शन कंप्लीट होगी तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कम होगी, ठीक है। तो पहले रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन आर वन थी, बाद में रिएक्टेंट कंसंट्रेशन कितनी हो गई, आर टू हो गई, ठीक है। तो बच्चों क्या होगा, आर टू हमेशा कम होगा और आर वन हमेशा ज्यादा होगा, क्योंकि धीरे धीरे रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन क्या हो रही है, कम हो रही है। समझे मेरी बात? तो इसके जस्ट अपोजिट क्या होगा, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन पहले कम थी, बाद में प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ेगी, ठीक है। तो हम यहां पर लिख सकते हैं at time T one the product concentration is P one and at time T two the product concentration is P two, ठीक है बच्चों। तो पी टू पहले क्या था, कम था, और P, सॉरी, पी वन पहले क्या था, कम था, और जैसे जैसे टाइम गुजरता गया तो पी टू क्या हो गया, ज्यादा। ठीक, तो ये एक बेसिक कंसेप्ट है रेट ऑफ रिएक्शन निकालने का। ठीक है बच्चों, और देखो अगर हमारे पास रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन आर है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, यानी ये, ये वाला ब्रैकेट, बड़ा ब्रैकेट लगाएंगे तो बड़ा ब्रैकेट का मतलब क्या होगा, मोलर कंसंट्रेशन। उसी तरह आर टू के केस में भी मोलर कंसंट्रेशन, उसी तरह पी वन के केस में भी मोलर कंसंट्रेशन, उसी तरह पी टू के केस में भी मोलर कंसंट्रेशन। ठीक है, तो अब समझिए कि रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कम होगी टाइम के साथ साथ और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन क्या होगी, बढ़ेगी टाइम के साथ साथ। ठीक है बच्चों, तो हम इसको एक इक्वेशन में कैसे लिख सकते हैं, देखिए इतना नोट कर लिया सबने, बस आपको समझाने के लिए कि रेट किस तरह से हम कैलकुलेट करने वाले हैं, है ना। अब देखो <coughs> rate of reaction for reactant, reactants, तो रिएक्टेंट के लिए क्या होगा बच्चों, change in concentration of reactant by time, ये तो हुआ। और प्रोडक्ट के लिए क्या होगा, देखो rate of reaction for product directly proportional to the change in concentration of product with respect to the time, है ना, ऐसे तो हुआ। ठीक है, और change in concentration of reactant का मतलब हम इसको कैसे लिख सकते हैं, decrease, decrease the concentration of reactant, क्योंकि कंसंट्रेशन की कम हो रही है और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन चेंज क्या हो रही है, बढ़ रही है, तो हम बोल सकते हैं increase the concentration of product. ठीक है, इस तरह से हम रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के लिए अलग-अलग रेट का कैलकुलेशन कर सकते हैं। ठीक, तो जस्ट बोलने का मतलब यह है कि जब हम रेट ऑफ रिएक्शन निकालेंगे तो बच्चों क्या होगा, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कम होगी और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ेगी। क्लियर हो गया? नोट कीजिए फटाफट, फिर मैं आगे बताने वाला हूं, है ना। <coughs> तो दोनों के लिए हम रेट निकाल देंगे। ठीक, अब मैं दोनों को एक साथ कैसे लिखता हूं, देखो ठीक, तो हम अब दोनों के लिए देखें ना, अब देखो rate of reaction directly proportional to the change of concentration of reactants और product with respect to the time, this is called rate. तो अब दोनों को ले लिया मैंने, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट। तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन घटेगी तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ेगी with respect to the time, is called rate of reaction. Clear? ठीक है, चलो अब इसको कुछ मैथमेटिकल इक्वेशन में देखते हैं ये कैसे आता है। ठीक है, <coughs> चलो भाई मिटा दो इसे। हम्म। तो जनरली रेट ऑफ रिएक्शन में कंसंट्रेशन चेंज होगी किसकी, किसकी चेंज होगी भाई, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की। ठीक है, तो सपोज हमारे पास है एक ए और ए बन रहा है बी। ठीक है, तो यहाँ पे, यहाँ पे लिखता हूं एट टाइम टी वन, तो यानी इनिशियल मैं ले रहा हूं टी वन टाइम, तो टी वन टाइम पे इसकी कंसंट्रेशन कितनी है, मान लिया जाए इसकी कंसंट्रेशन है आर वन, है ना, रिएक्टेंट आर वन, तो जो प्रोडक्ट है इसको पी लिखते हैं, पी, ठीक है, ठीक है, ये है आपके पास रिएक्टेंट्स किसमें कन्वर्ट हो रहा है, प्रोडक्ट में। ठीक है, शुरुआत टाइम यानी शुरू के टाइम में at the time T one reactant की कंसंट्रेशन कितनी थी, आर वन। ठीक है, तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन कितनी होगी बच्चों, पी वन। ठीक है, जैसे जैसे टाइम गुजरता गया एट टाइम टी टू, ठीक है, रिएक्टेंट कम हो गया तो रिएक्टेंट की दूसरी कंसंट्रेशन हमने कितनी लिखी, आर टू, तो प्रोडक्ट बढ़ गया तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन कितनी लिखी, पी टू। क्लियर, ये मैंने अभी आपको बताया था। तो यानी R one and R two the concentration of reactant at time T one and T two, and P one and P two the concentration of products at time T one and T two. ठीक है बच्चों, अब देखो आर वन होगा ज्यादा तो आर टू कम, ज्यादा तो ये कम, क्योंकि धीरे धीरे कम होगा। पी वन कम होगा तो पी टू ज्यादा होगा। क्लियर, समझे मेरी बात? आप देखो अब दोनों को इक्वेशन में कैसे लाते हैं, वन बाय वन करके, ठीक है ना। तो भाई इक्वेशन में लाना है तो देखो रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है, फॉर रिएक्टेंट्स, पहले रिएक्टेंट के लिए है ना, तो क्या होगा बच्चों, R two minus R one, R two की molar concentration minus R one की molar concentration equal to T two की और माइनस टी वन। मतलब यानी हम क्या करेंगे, रेट करेंगे तो चेंज क्या हो रहा है, are to से आर वन, यानी आर वन से are to change हो रहा है, ठीक है। तो फाइनल कॉन्सेंट्रेशन में इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन घटा देंगे, ठीक है, और फाइनल टाइम में से इनिशियल टाइम घटा देंगे, ठीक है। अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए R two minus R one को हम लिख सकते हैं डेल्टा आर, डेल्टा को अंदर रखो, है ना, डेल्टा आर, ठीक है, यानी change in the concentration of reactant with change of time, with respect to the change of time, clear. तो डेल्टा आर को हमने डेल्टा टी से डिवाइड कर दिया तो वो होगा रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन। और बच्चों सेम कॉन्सेप्ट है rate of reaction of product. तो प्रोडक्ट में क्या होगा, P2 की कॉन्सेंट्रेशन माइनस P1 की concentration by T two minus T one, ऐसे होगा, T two minus T one, ठीक है। तो हम इसके लिए क्या लिखेंगे, डेल्टा पी, ठीक है, और बाई डेल्टा टी आ गया। तो प्रोडक्ट की concentration, change in the concentration of product by delta T. तो डेल्टा का मतलब होता है चेंज इन द कॉन्सेंट्रेशन, समझ गए बात मेरी, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन एंड प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन को वेरी करते हुए देखेंगे किस तरह से आ रहा है, ठीक है। चलो <clears throat> अब आगे, अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज और है, देखिए बच्चों, है ना, जब भी हम रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन को लिखेंगे हम इसके आगे साइन लगाएंगे माइनस, ध्यान रखें ना, माइनस साइन लगाएंगे, माइनस। और बच्चों माइनस साइन क्यों लगाए, देखिए हमेशा are to जो है कम होगा और आर वन ज्यादा होगा, तो आप ज्यादा कम वाली वैल्यू से ज्यादा वाली वैल्यू घटाएंगे तो डेल्टा आर की वैल्यू हमेशा क्या होगी, माइनस में आएगी। तो माइनस और माइनस को हम इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस। इसलिए हमें जो है रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन के आगे क्या लगाया, माइनस, और बच्चों प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन के आगे क्या लगाएंगे हम, प्लस। क्लियर। तो इस तरह से हम जो है इन साइन को रखते हैं। तो ध्यान रखें कि माइनस क्यों लगाया है ना, क्लियर हो गया। चलो अब पूरी एक रिएक्शन को हम लिखेंगे कि रेट ऑफ रिएक्शन कैसे करेंगे, है ना। अब देखो <clears throat> पूरी रिएक्शन को एक साथ, रेट ऑफ reaction equal to delta R, अच्छा डेल्टा बाहर ही रखो है ना, delta R by delta T minus equal to plus delta P by delta T. सही है, यानी रिएक्टेंट की concentration with respect to the time equal to plus sign, product की कंसंट्रेशन का क्या लगाया, साइन प्लस का लगाया, ठीक है, with respect to the time, और इसके आगे कौन सा साइन लगाया, माइनस। तो ये हो जाएगा हमारे पास रेट ऑफ दिस रिएक्शन के रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट में कैसे कन्वर्ट हो रहे हैं। क्लियर हो गया? तो ये फाइनल हमारे पास निकल के आया कि इस तरह से हम रेट ऑफ रिएक्शन का कैलकुलेशन करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, चलो तो अब देखो, अब अगर मेरे पास एक रिएक्शन है जिसमें हम लिखते हैं PCl5 convert हो रहा है PCl3 plus Cl2 में, तो इसके लिए इस इक्वेशन में कैसे लिखेंगे, देखिए rate of reaction equal to minus, तो बच्चों ये रिएक्टेंट है तो रिएक्टेंट कौन सा है इसमें, ये वाला रिएक्टेंट है ना, तो delta PCl5 by delta T और sign minus equal to product दोनों है तो दोनों को हम इक्वल बारी बारी के लिखेंगे, तो plus delta PCl3 की molar concentration by delta T equal to plus delta Cl2 की molar concentration by delta T. समझ में बात आ गई? ठीक है, तो इस इक्वेशन को मैंने इस रिएक्शन के लिए ऐसे चेंज कर दिया। ठीक है, तो जो भी आपकी प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन होगी उसके आगे आप प्लस लगा के डेल्टा का साइन लगाएँगे, ठीक है, और जो भी रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन होगी माइनस का साइन लगा के ये इक्वेशन लिख देंगे। तो किसी भी रिएक्शन के लिए आप ये इक्वेशन लिख सकते हैं। क्लियर हो गया? ठीक है, चलो अब मैं आपको एक इक्वेशन देता हूं, ए प्लस बी और कन्वर्ट हो रहा है सी प्लस डी में, तो कैसा लिखेंगे देखिए, rate minus delta A by T equal to minus delta B by delta T, दोनों के side minus equal to plus delta C Delta T equal to plus delta D by delta T. बिल्कुल सिंपल है। तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन को बारी बारी से हमने माइनस साइन के साथ लिखा है और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन को बारी बारी से हमने प्लस साइन के साथ लिखा है। तो इस तरह से हम रेट ऑफ रिएक्शन लिखेंगे किसी भी केमिकल रिएक्शन की। तो समझ में आ गया बच्चों? तो इस तरह से हम रेट ऑफ रिएक्शन को हम शो करवाते हैं। ठीक है बच्चों, चलो भाई मिटा दिया जाए, मिटा दिया जाए। अब बारी आती है कि रेट ऑफ रिएक्शन की यूनिट कौन सी है, है ना। तो unit of rate of reaction, unit of rate of reaction है ना बच्चों। तो देखो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो रहा था, जो कंसंट्रेशन है, ठीक है, वो टाइम के साथ चेंज हो रही थी। ये तो हुआ कंसंट्रेशन चेंज विद टाइम, और टाइम नीचे था। और बच्चों कंसंट्रेशन को हम लिखते हैं मोल पर लीटर, है ना। तो इसका मतलब हो गया मोल पर लीटर पर टाइम। तो इसके लिए हम वैल्यू लिखेंगे M O L mole L minus one S minus one, यानी टाइम के लिए हमने लिखा सेकंड, लीटर के हमने लिखा एल माइनस वन और मोल के लिए लिखा हमने एम एल। तो ये हमारे पास रेट ऑफ रिएक्शन की यूनिट हो जाएगी, mole litre minus one second minus one. Clear हो गया? ठीक है। अब यहां पर एक ग्राफ मैं आपको बताने वाला हूं, उसके बाद खत्म करते हैं ना। आप देखो बच्चों, सिंपल सी बात है, एक ग्राफ है ऐसा, इधर है कंसंट्रेशन और इधर है टाइम, है ना। अब देखो ये आया नीचे, ये गया ऊपर। तो बच्चों ये जो है लाइन है आर की और ये लाइन है पी की। तो क्या पता लग रहा है कि जो रिएक्टेंट है वो ज्यादा है पहले और धीरे-धीरे टाइम होता जा रहा है तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कम होती जा रही है। देखो ना, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कम होती जा रही है और प्रोडक्ट पहले कम था तो टाइम के बढ़ने से प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन भी बढ़ती जा रही है। तो सेम कंसंट्रेशन हमारे पास है कि आर पी, तो जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा आर कम होगा और पी ज्यादा होगा। तो यही अभी मैंने पूरी बकवास की है कि रेट ऑफ रिएक्शन में रिएक्टेंट कम होता है और प्रोडक्ट बढ़ता है। क्लियर? चलो भाई, तो आज के लिए इतना ही करते हैं, बाकी के कंसेप्ट नेक्स्ट वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूं, ठीक है। तो हाइड्रोकार्बन भी आपको मिलता रहेगा और Chemical Kinetics के लेक्चर भी आपको मिलते रहेंगे, ठीक है बच्चों। कोई भी डाउट है आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।